Harbhajan Singh हमारे साथ हैं और हरभजन उन खिलाड़ियों में से थे जो उस समय जोहानिसबर्ग में मौजूद थे दस साल पहले जब भारत ने World T20 जीता था। दस साल हो गए वजी, ऐसा लग रहा है कल की बात है।
बिल्कुल यादें जो हैं वो भी उतनी ताज़ा हैं और it was one of those moment obviously जो पूरी उम्र मुझे याद रहने वाली हैं ये चीज़ें, क्योंकि भारत के लिए एक ऐसा मौका था कि कुछ कर दिखाएं और कुछ कर जाएं। तो यंग टीम थी और बहुत से जो बाकी टीमें थी उन्होंने भी सोचा नहीं होगा कि इंडिया ये वर्ल्ड कप जीत सकता है। और हम लोगों को भी ज़्यादा जो यहाँ के लोग थे उन्होंने ज़्यादा हमारे से उम्मीदें नहीं लगा रखी थी कि ये जीत जाएंगे, क्योंकि यंग टीम थी पूरी की पूरी। अगर देखिए रोहित शर्मा यंग थे, रॉबिन उथप्पा, आरपी सिंह, श्रीशांत, सारे नए खिलाड़ी थे।
धोनी को भी दो ही साल हुए थे तब।
हाँ, धोनी को भी दो ही साल हुए थे तब खेलते हुए। तो कहीं ना कहीं वर्ल्ड क्रिकेट ने हमें इतना सीरियसली लिया नहीं था, बट ऑब्वियसली हमने उस वर्ल्ड कप में दिखा दिया है कि भारत में क्या दमखम है और किस तरीके की क्रिकेट जो है वो यंगस्टर खेल सकते हैं। मुझे याद है Robin Uthappa you know Mitchell Johnson को वॉक करके सामने छक्के मारते हुए नज़र आ रहे हैं, जो पहले उसने, हाँ, उस मिचेल जॉनसन को जो 150 की स्पीड से बॉलिंग कर रहा था और उसको अगर आप वॉक करके और आगे जाके सामने छक्के मार रहे हो तो वो अपने आप में बड़ा गट्सी वाला वो मोमेंट होता है कि यार कमाल है, आपने स्टेप आउट कर रहे हो, पहले ही बॉल इतनी तेज़ आ रही है और आप बॉल की तरफ और तेज़ी से भाग रहे हो।
उस मिचेल जॉनसन
तो कहीं ना कहीं जो जोश, जो जज्बा वो टीम ने जब दिखाया था, जो बैटिंग यूनिट ने, unbelievable, you know, it was great to be part of that setup. और जैसे आपने कहा कि कल की बात ही लगती है, आज दस साल हो भी गए हैं, but it was such a beautiful moment, such a proud moment for all of us, you know, who were part of that, you know, World Cup. और I am sure जब टीम हम जब वापस आए थे, जो भारतवासियों ने प्यार दिया वो आज भी हम भूल नहीं पाते हैं कि इतना बड़ा सेलिब्रेशन, इतना बड़ा जो मान सम्मान और प्यार जो मिला, वाकई वो वो एक अलग ही चीज़ थी।
इसी शहर में था, मुंबई में ही था जब आपने एयरपोर्ट से वानखेड़े तक का सफ़र तय किया था। लेकिन जी अगर आपने विश्व कप तो हमने नहीं 2011 में भी जीता, लेकिन तब बतौर प्लेयर भी प्रेशर कम था, फियरलेस टीम थी क्योंकि फॉर्मेट नया था, आपको भी शायद पता नहीं था कि अपने आप से एक्सपेक्ट करे, कप्तान नया था, सब कुछ नया था और इसीलिए शायद टीम अपने आप को एक्सप्रेस भी कर पाई मैच दर मैच।
देखिए, बहुत सी चीज़ें उसमें ऐड होती हैं कि जैसे आपने कहा कि यंग प्लेयर थे, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं थी और कहीं ना कहीं प्लेयर जो थे वो ज़्यादा ये नहीं सोच रहे थे कि वर्ल्ड कप जीतना है, वो वहाँ पे अपना गेम दिखाने गए थे और खेल रहे थे मैच बाय मैच। और जब तक हम सेमीफाइनल जीते नहीं थे तब तक हम सिर्फ मैच दर मैच यही सोचते जा रहे थे कि यार ये मैच में अच्छा करना, अब ये मैच में अच्छा करना। और लगातार हम बड़ी टीमों को हरा हरा रहे थे, गिरा रहे थे, जो इस टूर्नामेंट में धुरंधर टीमें मानी जा रही थी और जो टी ट्वेंटी खेलती आ रही थी। जैसे इंग्लैंड को हमने हराया, बहुत बड़ी टीम थी। फिर ऑस्ट्रेलिया को हमने हराया जो कि अपने आप में बहुत बड़ी टीम थी और बहुत बड़े बड़े नाम तब उनके लिए खेल रहे थे। तो जो यूथ था, जो हमारा, जैसे रोहित शर्मा की मैं बात करूँ या फिर मैं रॉबिन उथप्पा की मैं बात करूँ, ये दोनों खिलाड़ी और plus bowling, you know Sreesanth, R P Singh और दिनेश कार्तिक, कहीं ना कहीं मतलब ऐसे खिलाड़ी थे जिनमें यकीन था कि हम करेंगे। और आरपी सिंह का मैं वो स्पेल मुझे याद है साउथ अफ्रीका के साथ, फिर श्रीशांत का मुझे वो स्पेल याद है ऑस्ट्रेलिया के सामने। तो कहीं ना कहीं हर बंदा जो है वो परफॉर्म करने की उसमें लालच में था। जोगिंदर देखो, जोगिंदर कहीं ना कहीं छोटे छोटे परफॉर्मेंसेस से चिप इन करता गया और फाइनल में उसने वो कर दिखाया जो मतलब वाकई एक हिस्ट्री बन गई है और सदा के लिए जोगिंदर का नाम जो है वो सुनहरे अक्षरों में लिखा गया कि लास्ट में वो बॉलिंग कर रहा था। तो obviously was a proud moment और you know as I said कि uh, ऐसे मोमेंट जो है वो मेरी क्रिकेटिंग हिस्ट्री में हुए हैं, बट बहुत लोगों को मौका नहीं मिलता है कि ऐसे मोमेंट्स देखने का। तो I feel I was one of those lucky guys, you know, among those another uh, 15 guys on the field, and uh, so that we could see कि क्या सेलिब्रेशन है। वो हमारी मोमेंट थी, पूरे भारतवर्ष की मोमेंट थी, तो it was a proud moment.
Celebration की आपने बात की, वैसे युवी को हम कैसे भूल सकते हैं। युवराज ने इंग्लैंड के खिलाफ वो प्रदर्शन किया था जिसकी हम चर्चा कर चुके हैं। मुझे याद आ रहा है डरबन में ये मैच था और हम टीम होटल पहुंचे थे और हम तमाम रिपोर्टर्स वहाँ पर युवराज का वेट कर रहे थे। पर जी तब आए, उन्होंने मुझसे कहा युवी के लिए वेट मत कर, उसे वक्त लगेगा। मैंने उनकी एडवाइस ली और अगले दिन आया और फिर युवी का सुबह इंटरव्यू किया। तो बजी तब वो कर्फ्यू आवर्स वगैरह नहीं होता था, तो जित, जैसे जीत होती थी वैसा जश्न भी बनता था।
बिल्कुल, देखिए कर्फ्यू आज तो नहीं थे, बट कहीं ना कहीं हमारे मैचेस जो थे वो लगातार ही मैच थे, तो जीत के जश्न जो थे हमने इतने नहीं मनाए टू बी ऑनेस्ट। और यूवी एक ऐसा प्लेयर था जो आईसीसी के जितने भी टूर्नामेंट होते हैं, अगर आप हिस्ट्री निकाल के देखो तो यूवी का प्रदर्शन हर उस बड़े टूर्नामेंट में सबसे बढ़िया रहा है। तो पता नहीं क्या हो जाता है उसको, और वो शेर बन जाता है, बिल्कुल वैसे ही शेर है और शेर का बब्बर शेर बन जाता है। तो कहीं ना कहीं you know UV की आपने बात करी है तो उसका जो इम्पोर्टेंट रोल था बैटिंग यूनिट में, you know वो इतना ज़बरदस्त था कि मतलब अगर हमें दस की उससे रन बनाने थे तो हमें पता था हमारे पास युवराज सिंह है, अगर पंद्रह की उससे रन बनाने रन रेट थे तो हमें पता है युवराज सिंह है। और क्या क्या इनिंग खेले हैं वो मतलब मैं अभी बता नहीं पाऊँगा, बारह बॉल में पचास रन बनाने, सत्रह बॉल में पचास रन बनाने और गेम जो दूसरी टीम से बिल्कुल दूर ही ले जाना कि जहाँ दूसरी टीम को लग रहा था कि शायद 140 पे बात रुक जाएगी, वो सीधा 180 पे बात रुक रही है। तो 180 अगर अगर बन जाते थे तो डरबन में वैसी विकटों पे 180 रन चेज़ करना बहुत मुश्किल था। और एक बात बहुत अच्छी हुई थी, हमने सब मैच में सेकंड बॉलिंग की और अंडर लाइट वहाँ पे बैटिंग करना डरबन में बहुत मुश्किल हो जाता है। बहुत कम टीमें होंगी हिस्ट्री में, चाहे वनडे मैच हुआ हो वहाँ पे या टी ट्वेंटी हुआ है, कि जिन्होंने वहाँ पे अंडर लाइट चेज़ किया हो। और सब मैच हमने इसीलिए भी जीते हैं क्योंकि अंडर लाइट हमारे जो बॉलर थे उनका बॉल और स्विंग होता था और उसका जो फ़ायदा है वो हमारे फास्ट बॉलरों को होता था और उन्होंने ज़बरदस्त बॉलिंग की।
चलिए सीधे फाइनल पे चलते हैं। आखिरी ओवर ते, तेरह रन की ज़रूरत थी, आप पता नहीं कहाँ फील्डिंग कर रहे थे, एक मिसबा का छक्का भी आया, उसके बाद जिस गेंद पर जोगिंदर ने आउट किया, जब बॉल हवे में थी, श्रीशांत अंडर थे, तो मतलब तभी तो ठीक ठाक क्रिकेट खेलते थे, लेकिन गलती तो किसी से भी हो सकती है। श्रीशांत, क्या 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 फीलिंग थी तब जब आप याद करते हो उस लम्हे को?
देखिए वो ऑब्वियसली इतनी जल्दी वो मोमेंट हुआ कि <laughs> ये सोचने का मौका नहीं मिला कि क्या होगा, बट जैसे बॉल ऊपर गया कि एक ही था कि पकड़ बॉल बस, और of course within a few second we knew that you know he got the catch and we were the winners and was such a moment जो मतलब वो रिलीफ नहीं हो जाता बंदा कि वाह, जो जैसे छाती पे बहुत बड़ा पत्थर रखा हो वो एकदम से हिला दिया हो और रख दिया हो नीचे, और देन वो सांस जो है वो ऐसे खुल के आई हो कि वाह शुक्र है और ये ख़त्म हुआ है और ऐसे नोट पे ख़त्म हुआ है जिस नोट पे हम चाहते थे कि वो ख़त्म हो। And suddenly we were celebrating like you know you know wow कि ये मोमेंट है, इसी मोमेंट का इंतज़ार था। और वर्ल्ड कप जीतना अपने आप में ऐसी मोमेंट थी हमारे सबके लिए। हमने मेडल्स जो हैं वहाँ से पहने हुए थे, मैंने घर तक जब जब तक मैं मुंबई नहीं पहुँचा हूँ, मुंबई से मैं होटल नहीं पहुँचा हूँ, हम सब खिलाड़ियों ने मेडल्स पहन रखे थे। तो आ, क्योंकि हमारे लिए बहुत प्रेशियस था वो मेडल को डालना, पहनना, क्योंकि World Cup victory is a World Cup victory, whether it's a twenty twenty और फिफ्टी ओवर गेम। और कहीं ना कहीं आ, मेरी ज़िंदगी में कुछ अगर बेहतरीन लम्हे होंगे तो उनमें से डेफिनेटली एक ये सबसे बड़ा लम्हा होगा।
आखिरी सवाल हरभजन, शायद इस जीत ने मतलब विश्व क्रिकेट को कुछ हद तक बदल दिया, उसके तुरंत बाद आईपीएल हुआ, ये फॉर्मेट हिट हुआ, फिर आईपीएल हिट हुआ, और उसके बाद जो एक एक पेस जो गेम की है वो बदल गई।
डेफिनेटली टी ट्वेंटी आने से गेम की पेस जो है वो तो आप देख ही रहे हो कि कितनी तेज़ी से भाग रही है। साढ़े तीन सौ पौने चार सौ रन कुछ लगते ही नहीं है आजकल और आसानी से बन भी जाते हैं सेकेंड इनिंग में। तो कहीं ना कहीं ये फॉर्मेट ने गेम को बहुत चेंज कर दिया है।
और इंडियन क्रिकेट की जो एक्चुअली में शक्ल जो है वो चेंज हुई है उसी टूर्नामेंट से। बिलीफ जो आया हम लोगों को वहाँ से कि अगर हम यहाँ पर जीत सकते हैं तो we can dominate, you know, no matter where we playing, whether we playing in Australia, New Zealand, England, कहीं भी खेलें हम जीत सकते हैं और दूसरी टीमों को हम तगड़े तरीके से हरा सकते हैं। तो जो बिलीफ हमें वहाँ से मिला था उसी का कारण है कि हम 2011 में भी अच्छा क्रिकेट खेल सके और वो वर्ल्ड कप भी जीत सके, क्योंकि एक बार वो बिलीफ आना बहुत ज़रूरी है और एक दूसरे के लिए वो म्यूचुअली जो कहते हैं रिस्पेक्ट या फिर एक दूसरे के लिए वो दिल जान लगाने वाली जो फीलिंग है वो आनी बहुत ज़रूरी है टीम में। और वो सभी खिलाड़ियों में ऐसा था कि मैं इसके लिए खेल रहा हूँ, ये उसके लिए खेल रहा है, एक दूसरे के लिए खेल रहे थे और एक दूसरे के लिए जब आप खेलते हो तो रिज़ल्ट हमेशा अच्छे आते हैं।
शुक्रिया हरभजन।
Thank you.
तो इस तरीके के खिला, खिलाड़ियों के, बड़े खिलाड़ियों के दिल की बातें, उनके क्रिकेटिंग एनालिसिस आपको स्पोर्ट्स तक चैनल पर मिलते रहेगी। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।